कोरोना वाइरस को कंट्रोल कैसे करें कोरोना वाइरस के कंट्रोल में जो हमारे पास सबसे सक्सेस्फॉल लेकिन बहुत ही हार्श मिसाने व वो है चांईना की आप देख, cfat hai है कि डेली किस तरह से drop हो गए उसके बाद मैं देखिए यूरोप के अंदर growth हो रही है आईए इस चीज़ को समझते हैं दो मिसालों के जरीए ताके हम सब बहुत अच्छी तरह से समझ ले हमें कोरोना वाइरस को कैसे कंट्रोल करना है लेकिन उससे पहले मैं आपको एक अच्छी खबर बताना चाहता हूँ जितने लोगों को कोरोना वाइरस का infection हुआ था उसमें से तकरीबान 82,000 लोग totally recover हो चुके हैं पहली मिसाल से शुरू करते हैं ये एक ऐसी society की मिसाल है जिसमें कोई पाबंदी नहीं है कोई restriction नहीं है कोई lockdown नहीं है कोई लोगों को अलग थलग रहने नहीं कहा गया है आप देख रहे हैं कि इसके अंदर जो brown dot वाला है वो infected person है जिसे infection है और जो blue dot में है वो healthy है और जो pink में है वो recovery जिसकी हो गई वो है अब आप देखी क्या हुआ ये 200 लोगों की society के अंदर आप ये जो पहाड़ देख रहे हैं न पहाड़ी का उसका curve देखी upward curve अगर इसके अंदर इंडिया जैसे 137 करोर लोग होते तो ये curve कहां तक उपर जाता और कितने कम वक्त के अंदर जाता वो आप इसके अंदर देख सकते हैं समझ सकते हैं एक दूसी मिसाल देखते हैं कि ऐसी society की जहांके पॉने याने के 3-4 75% लोग restricted है याने अपनी ही जगा पे रुके हुए हैं 25% लोग है हर जगा घूम रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि यहां पर वो infection कितनी slow speed से spread हो रहा है और साथ-साथ में किस तरह से लोग recover भी हो रहे हैं यहां पर hospital beds की कमी नहीं होगी यहां पर proper attention दिया जा सकता है एक साथ में बहुत साह लोगों की मौत नहीं हो जाएगी और जो वक्त गुज़रेगा वो वक्त के अंदर हो सकता है को vaccine भी आ जाए ऐसे ही और videos बनाने में हमारी मदद करें अ क्वाइबा सकती हो बनाने लोगन यहां हो जाएबावों की में यहां यहां चले सचे में ढो में नहीं हो।